स्वागत है दोस्तों आपका एक और नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे iOS 16.4.1 जो अपडेट मिल चुका है सब लोगों को। आप जो भी iPhone 8 से ऊपर कोई सा भी मॉडल यूज़ कर देते हैं, iPhone 8 से लेके iPhone 14 Pro Max तक सभी मॉडल्स में ये देखने को मिल चुका है हमें। अगर आपको नहीं मिला है तो आपको सिंपली सेटिंग में जाना है, सॉफ्टवेयर अपडेट, देन यहाँ से ऑटोमेटिक अपडेट्स को ऑफ करके ऑन कर लेना है। और अगर आपने बीटा प्रोफाइल डाउनलोड कर रखी है तो आपको उसको पहले डिलीट करना पड़ेगा, फिर आपको ये अपडेट देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों जैसे कि मैं 13 यूज़ कर रहा हूँ, 13 में आप लोग देख सकते हैं कि जो अपडेट है वो 277.8 MB का देखने को मिला है। अगर आप कोई दूसरा डिवाइस यूज़ कर रहे हैं तो उसका अलग होगा ये कि कितने MB का वो अपडेट होगा, लेकिन ये मोस्टली 300 लास्ट है इसका आपकी बार। इससे ज़्यादा बड़ा अपडेट देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ज़्यादा चेंजेस नहीं है इसमें कुछ भी। आप लोग यहाँ पे भी पढ़ सकते हैं एक बार, जो सपोर्ट है वहाँ पे भी जाके आप देख सकते हैं कि क्या कुछ इसमें नया देखने को मिला है। और इसी के साथ हमें मैक OS वेंचुरा का भी अपडेट देखने को मिला है, प्लस आईपैड OS का भी अपडेट देखने को मिला है। तो पहले कर लेते हैं हम इसको अपडेट एंड देखते हैं क्या कुछ इसमें चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरा अपडेट हो चुका है 16.4.1 पे। एंड जैसा आप लोगों को पता है कि Apple ने इसमें सिर्फ दो ही चीज़ें बताई है। पहला है pushing hands emoji does not tone variation, मतलब जो नए इमोजीज हमें देखने को मिले थे ये पुशिंग हैंड्स वाले, इसमें आप लोग देख सकते हैं कि उसमें पहले जो है इसमें हम स्किन टोन चेंज नहीं कर सकते थे, लेकिन अब जैसे इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखते हैं तो हम इसके स्किन कलर चेंज कर सकते हैं। पहले के मैं आपको एक वीडियो रिकॉर्डिंग है मेरे पास, वो दिखाता हूँ। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं होल्ड करके रखने के बाद भी उसमें कोई कलर नहीं आ रहे थे, लेकिन अब जैसे ही हम होल्ड करके रखते हैं, अब हम जैसे होल्ड करके रखते हैं आप लोग देख सकते हैं कलर ऑप्शंस आ रहे हैं जिनको हम चेंज कर सकते हैं। तो ये एक तो नई चीज़ हमें देखने को मिली है जो फिक्स किया है Apple ने। दूसरा है जो सीरी वर्क नहीं कर रही थी, कभी-कभी कुछ कुछ जगहों पे सीरी प्रॉपरली वर्क नहीं कर पा रही थी, तो वो भी अब Apple ने फिक्स किया है। तो फिलहाल के लिए इतने ही दो नए fixes Apple ने बताए हैं। इसके अलावा आपको कुछ नया पता है इसके बारे में तो मेरे को ज़रूर बताइएगा। और आपको डेफिनेटली ये वाला अपडेट जो इंस्टॉल कर लेना चाहिए अपने फ़ोन में। अगर आप बीटा प्रोफाइल पे है तो पहले बीटा प्रोफाइल को डिलीट करके फिर से आपको ये इंस्टॉल करना है। तो बस यही था आज के इस वीडियो में। तो वीडियो आपको अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, एंड अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि ऐसी और वीडियोज़ आपको देखने को मिल सके। एंड अगर आपने मेरे को अभी तक Instagram पे फॉलो नहीं किया तो वहाँ पे भी फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड iPhone के आपको कुछ फीचर्स जानने हैं तो ऊपर आई बटन में आपको एक वीडियो मिल जाएगा जिसमें मैंने iPhone के फीचर्स बताए हैं, कुछ हिडन फीचर्स है वो बताए हैं, तो वहाँ से जाकर आप वीडियो ज़रूर देखना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।